हेलो मेरे पढ़ाकू students, welcome back to my youtube channel SuRavi ke Saath। तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे practice question paper class 10 subject English set D। तो चलिए देखते हैं कुछ do as directed. First do as directed था Aman is very intelligent, he can pass this exam easily, combine the sentence using so and that. मैंने आपको ये पहले भी बताया है। सिंपली आपको क्या करना होता है, यहाँ वेरी को रिप्लेस करना होता है सो से, और इधर बीच में आपका आ जाता है दैट, दैट। तो आपका सही आंसर बन जाता है Aman is so intelligent that he can pass this exam easily. Next question, she does her work, change into negative. अब नेगेटिव में हमें सबसे पहले पता होता है कि नॉट ऐड होता है, तो हम नॉट कहाँ ऐड करेंगे, सिंपल डज के तुरंत बाद, शी डज नॉट। अब डज का मीनिंग यहाँ करना भी था, तो अब जब आपने डज के साथ नॉट ऐड कर दिया तो इसके लिए एक हम डू भी ऐड करेंगे इसके तुरंत बाद, तो आपका क्लियर सही आंसर हो जाएगा she does not do her work. Question था she does her work, does के बाद हमने यहाँ नॉट ऐड किया और डज के साथ नॉट लग गया, इसलिए फिर हमने एक एक्स्ट्रा डू लगाया। अगर क्वेश्चन में डज की जगह डिड होता है तब भी हम यही प्रोसेस करेंगे, डिड के बाद आप नॉट लगाएंगे और नॉट के बाद सिंपली एक डू ऐड करेंगे, तो आपका आंसर हो जाएगा she does not do her work. Clear. Next question, she lived in Shivpuri, change into interrogative. आपको सेंटेंस दिया है कि वह शिवपुरी में रहती थी, इसको आपको इंटेरोगेटिव मतलब क्वेश्चन मार्क वाले सेंटेंस में चेंज करना है। तो सिंपली पहली चीज़ जो हमें याद रखनी चाहिए कि क्वेश्चन मार्क वाले सेंटेंस बनाते हैं तो उसके लास्ट में क्वेश्चन मार्क आता है। अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो हमें है वर्ब। वर्ब किस फॉर्म में दी हुई है उसी के बेस पर हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। अगर सेंटेंस में will, is, M, R होता तो हम सिंपली सेंटेंस की स्टार्टिंग उस इनसे कर देते और बाकी पूरा सेंटेंस सेम लिख देते, लेकिन यहाँ पर कुछ भी नहीं है और जो वर्ब है हमारी वो पास्ट फॉर्म में है। पास्ट फॉर्म कैसे पता चला, क्योंकि जो सिम-, सिंपल वर्ब्स होती हैं वो बिना डी ई डी के होते हैं, लेकिन यहाँ पे लिव के साथ डी लगा हुआ है, तो हमारा जो क्वेश्चन स्टार्ट होगा वो होगा डिड से स्टार्ट। ओके, तो सही आंसर हो जाएगा did she live in Shivpuri. यहाँ जो दो इम्पॉर्टेंट चीज़ ध्यान देने के लिए है वो है आपने शी के पहले डिड लगाया है और जो लिव्ड था उसको आपने सिंपली लिव कर दिया है, है ना। बाकी लास्ट में आपने फुल स्टॉप की जगह क्वेश्चन मार्क लगा दिया है। ओके, तो आपका क्वेश्चन सिंपली बन गया did she live in Shivpuri. Next question, If you don't come to school regularly you won't learn your lesson, use unless in place of if. आपको इफ़ की जगह अनलेस का यूज़ करके इस सेंटेंस को फिर से लिखना है। तो अब पहली इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो अनलेस होता है उसमें नॉट पहले से ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक नॉट हमें दिख रहा है तो हम इसको हटा देंगे और इफ़ की जगह, इफ़ की जगह अनलेस लिख देंगे। तो आपका सही आंसर बन जाएगा अनलेस, यहाँ इफ़ की जगह आ गया unless, if unless you don't भी हमने हटा दिया, unless you come to school regularly you won't learn your lesson. Simple, कितनी आसान है ना पूरी Grammar. चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, in the park slash were playing slash children slash football. इस सेंटेंस को आपको एक मीनिंगफुल सेंटेंस, इन वर्ड्स को आपको मीनिंगफुल सेंटेंस में अरेंज करना था। जैसे अपन बोलते हैं ना माय नेम इज राज, है ना, आप ऐसे नहीं बोलते हो कि नेम इज माय राज, है ना। वो एक सेंटेंस बनाते हैं जब हम, उसका मीनिंग होता है मेरा नाम राज है, नाम है मेरा राज, ऐसे कोई नहीं बोलता, ठीक है। तो इन सें-, इन वर्ड्स को भी आपको अरेंज करना है कि ये एक मीनिंगफुल सेंटेंस बन जाए। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इन सारे वर्ड्स में सब्जेक्ट कौन सा दिख रहा है, वो है चिल्ड्रन, ठीक है। तो हमारा सेंटेंस जो है वो स्टार्ट होगा चिल्ड्रन से। सही आंसर क्या है, चिल्ड्रन वर प्लेइंग, क्योंकि सब्जेक्ट के बाद क्या आता है, वर्ब, है ना। और यहाँ इस सेंटेंस में वर्ब क्या है, प्ले, प्ले, ठीक है। तो सेंटेंस आपका बनेगा, आंसर बनेगा आपका children were playing football in the park. ये ऑब्जेक्ट है, कहाँ खेल रहे हैं, इन द पार्क, पार्क में खेल रहे हैं। Clear. Next question, she was drawing a picture, change into passive voice. वह एक पिक्चर बना रही थी, इसका आपको पैसिव वॉइस चेंज कर, इसको आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो सिंपल चीज़, बिना रूल्स समझे अगर अपन इसको करें तो इसका होता है आपका सब्जेक्ट लास्ट में चला जाता है और जो ऑब्जेक्ट है वो फर्स्ट में चला जाता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा a picture is being drawn by her, क्योंकि जो शी है इसका जब ये ऑब्जेक्ट में जाएगी तो ये हो जाएगी हर, लेकिन अगर यहीं पर ही बस होता तो ये ऑब्जेक्ट में जाके बन जाता हिम। ओके, तो इस अब समझते हैं एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस। एक्टिव वॉइस का जो फॉर्मूला होता है उसमें सबसे पहले आता है सब्जेक्ट, फिर डू, डज या ऑक्सिलरी जो दूसरे वर्ब्स होते हैं वो, और फिर उसके बाद वर्ब का जो है वो फर्स्ट फॉर्म यूज होता है और लास्ट में आता है ऑब्जेक्ट।
लेकिन वहीं पैसिव वॉइस में क्या होता है, सब्जेक्ट आपका लास्ट में चला जाता है और ऑब्जेक्ट जो है वो फर्स्ट प्लेस पर चला जाता है। तो इसकी सेंटेंस की स्टार्टिंग ही होती है ऑब्जेक्ट इज एम आर, हमेशा इज एम आर ही आता है, इज एम आर वर्ब का थर्ड फॉर्म। जैसे उस सेंटेंस में ड्राइंग था तो उसका हमने ड्रॉन कर दिया, ठीक है, वर्ब का थर्ड फॉर्म, और लास्ट में सब्जेक्ट से पहले आपका वाई भी जुड़ेगा, वाई बाय सब्जेक्ट, मेरे द्वारा, ठीक है। जैसे तुम लोगों ने वो गाना सुना होगा ना दबंग का, तेरे मस्त मस्त दो नैन मेरे दिल का ले गए चैन, मेरे दिल का ले गए चैन, तेरे मस्त मस्त दो नैन। तो ऐसे ही इस सेंटेंस में भी होता है। जैसे यहाँ क्वेश्चन था she was drawing a picture, वह एक पिक्चर बना रही थी, तो इसका हमने आंसर कर दिया a picture is being drawn by her, एक पिक्चर उसके द्वारा बनाई जा रही है, ठीक है। तो ये हो गया आपका पैसिव वॉइस में चेंज करना। आपने शी को लास्ट में ला दिया हर करके, और उसके आगे बाय लगाना ज़रूरी था, ठीक है। और आप पिक्चर जो आपका ऑब्जेक्ट है उसको आप सबसे पहले ले आए, और जो वॉज ड्राइंग था, वॉज की जगह आपका आ गया इज, और ड्राइंग का third form being drawn. Clear? Next question, they have been playing here since morning, वे यहाँ पर सुबह से खेल रहे हैं। ये आपका जो सेंटेंस है वो है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में, इसको आपको पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में चेंज करना था। तो पास्ट में क्या हो जाता है, हैव की जगह आपका आ जाता है हैड, सिंपल। बाकी पूरा सेंटेंस आपका वही सेम रहेगा। तो इसको आप ऐसे समझ सकते हो, जहाँ हैव बीन का सेंटेंस हो और वर्ब में आईएनजी लगा हो, कंटिन्यूअस हो रहा हो, तो वहाँ पर आपको सिर्फ पास्ट में हैड यूज होता है, क्योंकि प्रेजेंट के लिए जो वर्ब होती है वो होती है हैव और पास्ट के लिए होती है हैड। ओके, तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा they had been playing here since morning. Very easy, right? Next question आते हैं question number seven, fill in the blanks, जो आपको एनी फाइव करने थे। I haven't bought fill in the blanks milk today. आपको ऑप्शंस में दिए हैं सम, एनी और मैनी। मैनी और मच का वीडियो मैंने डाल रखा है यूट्यूब पर और लिंक भी दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उससे देखकर समझ सकते हो। अब यहाँ देखते हैं सम और एनी। तो जो सम है उसका यूज होता है पॉजिटिव चीज़ों में, ठीक है, और जो एनी है उसका यूज होता है नेगेटिव चीज़ों में। आप इसको ऐसे याद रख सकते हो, एनी में एन आता है और नेगेटिव में भी एन आता है, ठीक है। तो एनी का जो यूज़ है वो नेगेटिव सेंटेंस में होता है, और यहाँ हम देख पा रहे हैं कि नॉट लगा हुआ है सेंटेंस में, तो यहाँ पर क्या आएगा, any. Right answer is any. Next question, he is afraid fill in the blanks dogs, वह कुत्तों से डरता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा of. Next question, the earth fill in the blanks round the sun, जो धरती है वो सूरज के चारों तरफ घूमती है, तो यहाँ पर मूव आएगा या मूव्स आएगा, इसमें कंफ्यूज होते हैं, लेकिन सिंपल चीज़ है, जब आपके पास सिंगुलर चीज़ें होती हैं जैसे ही, शी या इट, तो इन तीनों के साथ वर्ब का है उसमें एस या ई एस लगता है, ठीक है। और अर्थ भी जो है वो भी सिंगुलर है, प्लूरल नहीं है। तो यहाँ वर्ब क्या है आपकी, मूव, लेकिन उसके साथ एस या ई एस लगेगा, तो सही आंसर हो जाएगा moves. Okay, next question, his brother is fill in the blanks RJ in a local radio channel. तो हमें पता है ए का जो यूज़ होता है वो होता है कॉन्सोनेंट्स में, और एन का जो यूज़ होता है वो होता है वावल्स में। वावल जो पांच होते हैं ए ई आई ओ यू, है ना, और इन पांच लेटर्स को छोड़ के जो ए बी सी डी में बाकी लेटर्स बचते हैं उनके आगे लगता है ए, लेकिन इसका सही आंसर है एन। अब मैम तुम लोग बोलोगे कि ये तो आर जो है वो तो इन पांचों में नहीं आ रहा है, तो एन क्यों लगा? क्योंकि यहाँ पर जो है हम लेटर से ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं साउंड को, और आर का जो साउंड है वो है आर, मतलब आ साउंड से स्टार्ट हो रहा है ये, इसलिए आर के आगे आपका लगेगा एन, ठीक है। तो आपका सही आंसर हो गया N. Clear? Next question, I am not going to office, fill in the blanks I am ill. मैं ऑफिस नहीं जा रहा हूँ, फिल इन द ब्लैंक्स मैं बीमार हूँ। तो सिंपल है, जब हम ऐसा बोलते हैं तो हम रीज़न देने के पहले क्योंकि लगाते हैं। मैं ऑफिस नहीं जा रहा हूँ क्योंकि मैं बीमार हूँ, और क्योंकि के लिए यूज़ होता है because. Clear? Next question, last question है जो हमारा, he knows the boy fill in the blanks is wearing a blue shirt. इस टाइप के क्वेश्चन एक दो सेट में और आए हैं। तो, तो इसके लिए था जब भी कोई पर्सन आ रहा हो, जैसे बॉय लड़का एक पर्सन है, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं हु। वैसे तो ये सब क्लॉज में आते हैं, इसके लिए एक अलग से Grammar वीडियो बन सकता है, लेकिन यहाँ पर अभी एग्जाम के लिए सिंपली समझ लो तुम कि जब भी कोई पर्सन होगा तो उसके, उसके लिए विच, हु, वर में आपको चूज़ करना हो तो आप हु चूज़ करोगे। और अगर कोई प्लेस, जगह की नाम दी हुई है या कोई ऑब्जेक्ट का नाम दिया हुआ है तो उसकी जगह आप यूज़ करोगे विच। क्लियर? तो ऐसे हमने आज पूरा सेट डी का सेक्शन सी Grammar सॉल्व कर लिया है। आई होप आपको समझ आया हो, पसंद आया हो। If you like it please like, share and subscribe. Thank you.